नमस्कार, चार का चक्रव्यूह देख रहे हैं आप। मैं हूं आपके साथ सबा शाहिद शेख। नेता हो या अपराधी, आतंकी हो या जिहादी, जो भी गलत करेगा वो चक्रव्यूह के चक्र से नहीं बचेगा। उनके कारनामों को एक्सपोज करूंगी, एक एक करके पूरी डिटेल में इनके गुनाहों का काला चिट्ठा खोलूंगी। तो चलिए बताते हैं आज के वो कुछ नाम जो चक्रव्यूह के चक्र में आ गए। सबसे पहले बात मूर्ति विसर्जन की, दूसरी खबर में बात देवी जागरण के मंच पर Jai Islam के नारे की, तीसरी खबर में बात maulana की, चौथी खबर में बात Swami Prasad Maurya की। सबसे पहले बात मूर्ति विसर्जन की। यूपी के Basti जिले में मूर्ति विसर्जन के दौरान हंगामा हो गया। लोग एक दरोगा की कार्यशैली से इस कदर खफा हुए कि विसर्जन की बजाय वो मूर्ति को लेकर थाने पहुंच गए। उन्होंने काफी देर तक थाने में जमकर बवाल काटा। इस घटनाक्रम से पुलिस वालों के हाथ पांव फूल गए। हालांकि काफी मनोबल के बाद लोग मूर्ति विसर्जन के लिए राजी हो गए। आइए जानते हैं कि आखिर पूरा मामला क्या है। दरअसल शाम जिस वक्त लोग मूर्ति विसर्जन करने जा रहे थे, तभी ड्यूटी पर तैनात एक दरोगा के ऊपर किसी महिला ने Gulal फेंक दिया। Gulal फेंके जाने से दरोगा इतना खफा हुआ कि उसने महिलाओं पर गालियों की बौछार कर डाली। साथ ही आरोप है कि अन्य समुदाय ने मूर्ति पर झाड़ू और कचरा फेंका। इससे कस्बे में तनाव की स्थिति बन गई। वहीं मूर्ति विसर्जन को रोककर हिंदू संगठन के पदाधिकारियों ने मौके पर पहुंचे कोतवाली का घेराव कर लिया और अराजक तत्वों पर कार्रवाई की मांग की। वहीं गाली गलौज की घटना से लोग दरोगा पर भड़क उठे। आक्रोशित महिलाएं और पुरुष मूर्ति लेकर स्थानीय थाना कप्तानगंज जा पहुंचे। लोगों ने उच्च अधिकारियों से दरोगा की शिकायत की और उस पर एक्शन लेने की मांग की। हालात को संभालते हुए थाना प्रभारी ने उनको समझाने की कोशिश की। काफी देर बाद वो मूर्ति लेकर वहां से विसर्जन के लिए रवाना हुए। दरअसल पूरा मामला कप्तानगंज थाना क्षेत्र का है, जहां देर शाम तक मूर्ति विसर्जन का कार्यक्रम चल रहा था। इसी दौरान लहिलवारा गांव की मूर्ति भी विसर्जन के लिए आई थी, जिसमें सैकड़ों की संख्या में महिलाएं और पुरुष श्रद्धालु शामिल थे। तभी एक दरोगा के ऊपर किसी महिला ने रंग फेंक दिया। आरोप है कि रंग फेंके जाने से नाराज दरोगा ने महिलाओं को भद्दी भद्दी गालियां देनी शुरू कर दी, जिससे आक्रोशित लोग ट्रैक्टर ट्रॉली सहित मूर्ति लेकर थाने पहुंच गए। मामले की भनक जैसे ही थाना अध्यक्ष और नायब तहसीलदार कप्तानगंज को लगी तो वो तुरंत ही थाने पहुंच गए। थाने पर काफी देर हंगामा हुआ। हालांकि एसपी Mahoba अर्पणा गुप्ता ने बताया कि फिलहाल तहरीर के आधार पर पुलिस ने मुकदमा पंजीकृत कर तीन आरोपियों को गिरफ्तार किया है। वहीं कार्रवाई के बाद मूर्ति विसर्जन यात्रा शांतिपूर्ण शुरू कराई गई।
दूसरी खबर में बात देवी जागरण के मंच पर Jai Islam के नारे की। उत्तर प्रदेश के Basti जिले में जागरण के दौरान एक लड़की ने मंच पर चढ़कर इस्लाम जिंदाबाद के नारे लगा दिए। इतना ही नहीं, लड़की ने देवी मां की प्रतिमा पर और भजन गायक पर काला कपड़ा भी फेंका। इस घटना से हिंदूवादी संगठनों में गुस्सा फैल गया। आरोपी लड़की की गिरफ्तारी की मांग पर हिंदूवादी संगठनों के लोगों ने जमकर प्रदर्शन करना शुरू कर दिया। वहीं इस बीच पुलिस ने प्रदर्शन कर रहे हिंदूवादियों पर लाठीचार्ज कर दिया। लाठीचार्ज की घटना में एक प्रदर्शनकारी घायल हुआ है। वहीं मौके पर पुलिस और प्रशासन के अधिकारी पहुंचे हैं। उन्होंने आरोपियों की गिरफ्तारी का आश्वासन दिया है। दरअसल Basti जिले के परशुमपुर थाना इलाके के चौरी बाजार में सिंह वाहिनी दुर्गा पूजा समिति ने देवी जागरण का आयोजन किया था। जागरण में भजन गायक माता का जागराता कर रहे थे। आयोजक ने बताया कि रात करीब दो बजे एक लड़की मंच पर चढ़ गई। उसने मंच पर स्थापित दुर्गा प्रतिमा और भजन गायक पर काला कपड़ा फेंक दिया। लड़की ने भजन गायक से माइक छीनने की कोशिश की। आरोप है कि लड़की ने मंच पर इस्लाम जिंदाबाद और पाकिस्तान जिंदाबाद के नारे लगाने शुरू कर दिए। लड़की की इस हरकत से देवी जागरण पंडाल में अफरा तफरी मच गई। वहीं रात में देवी जागरण पंडाल में हुई इस घटना की खबर पूरे जिले में फैल गई। घटना से हिंदूवादी संगठनों में गुस्सा छा गया। गुस्साए संगठनों ने लोगों ने सुबह चौरी बाजार के मस्कानवा सिकंदरपुर मार्ग पर जाम लगाकर प्रदर्शन करने लगे। प्रदर्शनकारी आरोपी लड़की की गिरफ्तारी की मांग कर रहे थे। जाम की खबर पर इलाका थाना प्रभारी निरीक्षक रामेश्वर यादव पुलिस फोर्स के साथ मौके पर पहुंचे। उन्होंने नारेबाजी कर रहे लोगों को समझाने की कोशिश की। वहीं प्रदर्शनकारियों ने पुलिस के खिलाफ नारेबाजी शुरू कर दी। वो डीएम और एसपी के आने पर ही जाम हटाने की बात कहने लगे। वहीं प्रदर्शनकारियों को समझाने पर भी जब वो नहीं माने तो पुलिस ने हल्का बल प्रयोग कर दिया। इस बीच पुलिस और प्रदर्शनकारियों के बीच झड़प हो गई। इस दौरान चौरी बाजार के रहने वाले सूरज श्रीवास्तव के सिर में चोट लगने से वो घायल हो गए। वहीं घटना को लेकर डीएसपी शेषमणि उपाध्याय ने बताया कि चौरी बाजार में बीती रात को जागरण हो रहा था। उसी वक्त एक मुस्लिम समाज की लड़की मंच पर चढ़कर धार्मिक नारे लगाने लगी। आयोजकों की तरफ से शिकायत की गई है। वहीं एक आरोपी को गिरफ्तार किया गया है। जल्द बाकी आरोपी भी गिरफ्त किए जाएंगे। तीसरी खबर में बात maulana की। गुजरात के एक मदरसे में छात्रों ने maulana पर कुकर्म के आरोप लगाए हैं। पीड़ित छात्रों की कुल तादाद सात बताई जा रही है। आरोपी maulana का नाम मोहम्मद अब्बास है और वो 25 साल का है। कुकर्म के लिए maulana बच्चों को मालिश के बहाने कमरे में बुलाया करता था। वहीं इस मामले में मदरसे के ट्रस्टी दाऊद फकीरा पर भी शिकायत के बावजूद कार्रवाई न करने का आरोप है। पुलिस ने maulana और ट्रस्टी को गिरफ्तार कर लिया है। वहीं सूत्रों के मुताबिक मामला जूनागढ़ में मांगरोल थाना क्षेत्र का है। यहाँ पर मुफ्ती साहेब दाऊद फकीरा के ट्रस्ट और उलूम एजुकेशन ट्रस्ट के माध्यम से एक मदरसा संचालित होता है। इस मदरसे में स्थानीय बच्चों के साथ कुछ बाहर के छात्र भी पढ़ते हैं। लगभग दो साल पहले यहाँ मौलाना मोहम्मद अब्बास बच्चों को उर्दू और दीनी तालीम देने के लिए आया था। आरोप है कि अब्बास छात्रों को अपने कमरे में मालिश के बहाने बुलाया करता था। यहाँ वो छात्रों के साथ गंदी हरकत करता था। अपनी हवस का शिकार बनाने के बाद मौलाना अब्बास बच्चों को मुंह बंद रखने की धमकी भी दिया करता था, तो वहीं कुछ बच्चों को पैसे का भी लालच देता था। बच्चों ने मौलाना अब्बास की इस करतूत की शिकायत मदरसे के 55 साल के ट्रस्टी दाऊद फकीरा से की थी। आरोप है कि उन्होंने इस शिकायत पर कोई ध्यान नहीं दिया। ट्रस्टी दाऊद इस मदरसे के साथ एबीएससी नाम से एक इंग्लिश स्कूल भी चला रहा था। इस बीच मौलाना के कुकर्म का शिकार एक 15 साल का छात्र अपने घर में गुमसुम सा रहने लगा। छात्र के परिजनों ने इसकी वजह पूछी तो उसने सारी बातें बता दी। बच्चे ने बताया कि वो पिछले छह महीने से मौलाना की हवस का शिकार बन रहा है। इस करतूत की जानकारी होने के बाद नाराज परिजन पुलिस में गए और उन्होंने मौलाना अब्बास और ट्रस्टी दाऊद के खिलाफ शिकायत दर्ज कराई। इस शिकायत पर पुलिस ने आईपीसी की धारा 377, 323, 506 और 144 के साथ पॉक्सो एक्ट में केस दर्ज कर लिया। अपने खिलाफ केस दर्ज होने की भनक लगते ही मौलाना अब्बास फरार हो गए। पुलिस को उसकी लोकेशन सूरत में मिली। पुलिस टीम ने दबिश देकर मौलाना अब्बास को सूरत से धर दबोचा। वहीं इस केस के दूसरे आरोपी मदरसे के ट्रस्टी दाऊद की गिरफ्तारी मदरसे से हुई। पुलिस ये पता लगाने की कोशिश में जुटी है कि मौलाना अब्बास ने कुल कितने छात्रों को अपनी हवस का शिकार बनाया है। मामले की जांच और आगे की कानूनी कार्रवाई अमल में लाई जा रही। चौथी खबर में बात करेंगे Swami Prasad Maurya की। समाजवादी पार्टी के महासचिव Swami Prasad Maurya एक बार फिर अपने विवादित बयान को लेकर चर्चाओं में। रामचरितमानस पर विवादित बयान देने वाले Swami Prasad Maurya ने कहा कि अपने को पीठाधीश्वर बताने वाले लोग साधु भेष में नरपिशाच, आतंकवादी और अपराधी, किसी को गोली मारने की सुपारी देने वाले लोगों ने धर्माचार्य के गुण नहीं होते। धर्माचार्य किसी की गर्दन जीभ काटने वाले की सुपारी नहीं देते, ना ही तलवार खरीद कर हवा में लहराते। दरअसल Swami Prasad Maurya बहराइच पहुंचे थे। उन्होंने Peethadhishwar Paramhansa दास के गोली मारने के बयान पर पलटवार किया। श्रावस्ती में आयोजित बौद्ध कार्यक्रम में शिरकत करने जाते समय बहराइच में उन्होंने कहा कि अपने को पीठाधीश्वर कहने वाले लोग साधु भेष में नर पिशाच, आतंकवादी और अपराधी, किसी को गोली मारने की सुपारी देने वाले लोगों में धर्माचार्य के गुण नहीं होते। धर्माचार्य किसी की गर्दन काटने की सुपारी नहीं देते, ना ही तलवार खरीद कर हवा में लहराते। उन्होंने आगे कहा कि योगी राज जंगल राज है। ये सब देखने और सुनने के बाद भी पुलिस गूंगी बहरी बनी हुई है, जबकि ऐसी घटना करने वालों पर सुप्रीम कोर्ट ने सख्त कार्रवाई करने के निर्देश दिए हैं। इसके बावजूद ऐसे लोग पुलिस की गिरफ्त से बाहर हैं, क्योंकि प्रदेश में कानून का राज्य समाप्त हो गया है।
वहीं उन्होंने कहा कि यूपी में बाबा की सरकार है, इसलिए सब बाबाओं की बल्ले बल्ले। साधु सन्यासी के भेष में आपराधिक चरित्र के लोगों का हौसला बढ़ा है, क्योंकि ये लोग जानते हैं कि योगी सरकार में इनका बाल भी बाका नहीं हो सकता, इसलिए ये लोग उन्हें मारने के लिए 25 करोड़ की सुपारी देने का फरमान जारी कर रहे हैं। गौरतलब है कि jagatguru Paramhans Acharya ने विवादित बयान दिया था। उन्होंने कहा था कि सपा नेता Swami Prasad Maurya को जो गोली मारेगा उसको 25 करोड़ का इनाम दूंगा, पैसे उसके घर भिजवा दूंगा और उसकी विधिक सहायता भी करूंगा, क्योंकि इसने सभी हदें पार कर दी, अब इसको कतई बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। इसके बावजूद भी अगर इसको किसी ने गोली नहीं मारी तो जरूरत पड़ने पर मैं स्वयं गोली मारूंगा। वहीं परमहंस आचार्य ने कहा था कि देश का विभाजन करने वाले मोहम्मद अली जिन्ना और सपा नेता Swami Prasad Maurya का पुतला जलाए। उन्होंने कहा था कि Swami Prasad Maurya ने देश के विभाजन का जिम्मेदार जिन्ना को नहीं, हिंदू महासभा और वीर सावरकर को बताया। आपको बता दें कि मौर्य ने बांदा में कहा था कि भारत और पाकिस्तान का विभाजन इसलिए हुआ क्योंकि हिंदू महासभा ने दो राष्ट्रों की मांग की थी। इसकी वकालत जिन्ना ने नहीं की थी। जो लोग हिंदू राष्ट्र की बात कर रहे हैं वो राष्ट्र के दुश्मन हैं। फिलहाल के लिए चार का चक्रव्यूह में इतना ही। देखते रहिए Capital TV uttar pradesh. नमस्कार।